Hello friends, केसा सब लोग? то friends, आज मेरे साथ है Madam Sweetie और Sweetie Mem के CT 8 के एक्जाम में आए है 130 number तो 130 number CT 8 के एक्जाम में कैसा आए? क्या इनऊनोंने पढ़ा? कोन से किताबे पढ़ी? या नहीं पढ़ी? कोचिंग ली या नहीं ली? और जो 100 number आए है, 130 number यह सिर्फ इनके आई है 20 से 25 दिन में ठीक है और इतने कम दिनों में इनके नंबर आई है वो कैसा आई है वो सब आज की वीडिये के अंदर आपको CT में बताने वाली है तो ध्यान सा आप लोग सुनते जाना इनकी guidance के बारे में आप लोग भी इतने नंबर लेके आ सकते हो ठी स्टुडेंट के देखें बहुत से और भी ऐसे स्टुडेंट है जिनके 140 के करीम नंबर आए हुए है लेकिन उनके अगर बहुत दूर दूर है तो पोसिबल नहीं है उनका आप आना ठीक है बहुत से स्टुडेंट कहते है सर जूम से ले लिजे हमारे इंटर्यू बट पोस एक सो तेरे नंबर है तो पहले तो स्टी में आपका वैलकम है मेरे यूटूब चैनल पर थार्गेट किया था क्यूंकि मेरे पास टाइम बिल्कुल कम था एक डेर महीने ही टाइम थे तो मुझे लगा बस मैं अभी पेपर वन की तयारी कर लेती हूं पेपर निकलने के प्रिपरेशन करूंगी पर 200 रुप्य ही ज्यादा लग रहे थे तो मैंने सुचा चलो फॉर्म फिल अप कर देते अगर हो पाया तो एकजाम दे दूंगी और अलग से मैंने पेपर टू के लिए कुछ भी नहीं पढ़ा था ठीक है तो मतलब आपका पूरा दयान पेपर वन कि तयारी को आपने फॉर्म कर दिया अब बिल्कुल बेसिक से बते हैं कैसे श्टार्टिंग आपने करी मैंने फॉर्म फिल अप किया उसके बास सीट युटके वेबसाइट से ही उसमें दिया हुआ है कोसन डला हुआ है वेबसाइट पर प्रिविएस यार कोसन दिसमबर 18 स जनवरी 21 का था उस टाइम पर दिया हुआ तो वह मैंने डाउनलोड किया उसको बनाना शुरू किया तो फिर मैंने यूट्यूब से हेल्प लेना शुरू किया मुझे क्यूंकि सर मेरे दो बच्चे थे और छोटा वाला बच्चा मेरा मतलब बहुत ही छोटा इतना कि मैं नहीं सकती थी वह कॉपी चील लेता या ऐसे करता तो किताब कपी लेकर पढ़ना मेरे लिए पॉसिबल था नहीं मैंने कोई बुक पर्चेज किया नहीं कहीं कोई कोचिंग नहीं किया मतलब आपने ना तो कोई बुक ली सीटेट के लिए इंटर्वीव देने आते हैं तो यह कहते हैं हमने कोई बुक नहीं नहीं कोई कोचिंग नहीं कोई कोचिंग नहीं बस यूट्यूब के हल्प से पढ़ाई कि तो जब मैंने चैनल देखना शुरू किया तो बहुत सारे चैनल अब लेबल हैं बड़े-बड़े पर मुझे वह साटिस्फेक्शन नहीं मिल रह बिल्कुल to the point पढ़ाते हैं और जो मैंने पहले से previous year डाउनलोड करके रखा था तो मुझे लग रहा था अच्छा सर तो एकदम ऐसे ही टार्गेट करके पढ़ा रहे जो बस आने वाला है या आया हुआ है तो मुझे यहीं से पढ़ना है देख रहो हो तारिफ हो रही है तो लास्ट के 20 दिन सर मैंने मुझे सही जगह पे मिल गया मैं सही जगह पे आ गई थी तो फिर मतलब मोटी मोटी जो तयारी करी थी आपने वो 20 से 25 दिन मेरे चैनल से करी थी और वैसे तयारी स्टार्ट करी थी आपने कितने देड़ महिना पहले ठीक है यानि मोटी मोटी से तैयारी स्टार्ट कर दी और सिरियस से कर दी तो वह यह चैनल में देखते रहते तो वह अगर नहीं देख पाई तो वह घृठ दूसरे दिन जब घर के काम करीओं सफाई करीओ ब्लूटूथ लगा करन में या ये फोन लगा कर वो मैं सुन भी लेती थी क्योंकि ऐसे बैट के देखने के लिए तो तो अमनलब एक दो रिजम्मेदारी होती है महिला के ओपर घर भी देखना होता है वाच्चें भी समानने होते है ठीक है तो एक तो सलाम मतलब एक दो रिजम्मेदारी आप लोग निभा रहे हो और उसके बावजूद भी पास नहीं हो रहे हो इतना बड़ा नंबर लेकर आ रहे हो तो मतलब ऐसे डेडिकेशन को तो सलाम है ठीक सब्सक्राइब जैसे तो मेरे जो दो नंबर कटे एक यूटीव चैनल से ही मैं इकोमोडेशन के क्योंकि उसमें बताये गया था कि जब तक करने के लिए नहीं बोला जाए जब तक करने के लिए नहीं बोला जाएगा उसमें था कि नया बनता है तो क्या होता है तो मैंने डाला पर वह होना था बाद में सर मैंने आपके चैनल से वह क्लियर कि आए जांके बाद तो एक तो गलत हो गया और एक चलाना और यह करके रखना इसे था कि वह कौन सी मेमोरी माता वह भी मैंने सर बाद में आपके चला से पहले नहीं देखी दो नंबर आपके वैसे 26 नंबर है तो आपकी बहुत अच्छी हो रखिए सर पे गलत हो गया और सीडीवी में एक चीज़ आपने और बताई कि सीडीवी आपके साथ साथ जो आपके बड़े बच्चे है जो बड़े बेटे हैं उनकी बहुत इस्च्छों हो गया तो यह भी मेरे साथ मतलब इसको भी पता था कि अच्छा बाइग उसकी ने क्या बोला पहल इतने चोटे बच्चों कितनी चीज़ पताती इतना चोटा बच्चा आप लोग सीडीपी से डरते हो आजो इतना चोटा सा बच्चा है इनको सीडीपी के बारे में सब चीज़े पताती अगर इनको पेपर दे जाये ना 25 पलस नमबर यह मार कर आ जाते है इनको इतना पता थाइ बोलतो बेटा सबको ठीक है कुछ सेंटेंस बोल दो अबने य हिंदी में नहीं बोल भुलता है ठीक है? टीक है? आप लोग देखरो कितना तेलेंटीड है इसके सीड़ी इतनी स्ट्रों होगए थी मैडम के साथ पढ़ते यह जो मैडम के स्टुडेंट भी है ना जिनको मैडम तयारी कराती है यह उनको पढ़ा देता है आप लोग सोच सकते हो कि इतना प्रतिवास आली बच्चा आए ठीक तो सीडिप आपने इस तरीके से तयार गड़ी यूटूब चनल से पढ़ पढ़ कर ठीक है वेरी गूड उ क्योंकि मैज सिंद का पहले से श्टोंग रहा और मैज बहुत असान आती है इस बार थोड़ा सा घुमाया था ताइम टेकिंग वाला था तो इस बार सीटेट का जो कुश्चन का लेवल ता वो पिछली बार ओफ-लाइन के मुकाबले में अलब था टाइम टेकिंग ता वैस तो सब के 27, 28, 29, 30 ऐसे आए एकिस दिसाबर वाला दिया तो दो चार नमबर कम आ गए तो फिर मैंने बताए कि शिफ्ट शिफ्ट पे अंतर होगा था वो चार पास शिफ्ट कुछ ऐसी निगली थी जिसमें मतलब पेपर मोड रेट पूछ आ गया था वो था किसी में पढ़ा और तीस नमबर आपके कहा चले गए उसके बार में बताई यह सर वह मैं आपके वीडियो से मैं तो बताई रहे है मैं वीडियो से ही किया था और उस टाइम पे मैंने नस्याटी का बूख नहीं पढ़ा था सर बाद में जब मैंने उस लोगों को पढ़ाना शुरू तो आपने नहीं पढ़िया था तो आपने निचोड़ी देख लें हाँ वो निचोड़ में काम चला दिया तो बात तो एक एंचाटी पढ़ लो या पीडे पढ़ लो एक बात आपको है ठीक है तो टाइम ज्यादा लगता है उसे पढ़ने में तीन नमबर कहा कट है आपके कटेश में टिन था एक इस सडाव में ऑदन नेपाल में तो यह नेपाल में नेपाल था तो यह और यह बता था थाफ मैंने वहाला स्ट्राइब गलत कर दिया तो एक नंबर तो इसमें कट गए लगारी तो फुछा छो में यह तो यह छोड़न कोशेई द्यूंग हैं और एक शेयल आंप्सा है यह दिया लाव दिया जुद्झा paper देखciones है कि जिने वन यह फोर डाला उसके एक नंबर मिले तो एक नमबर उसमें कटे और एक नमबर पैड़ा को जी में कट गए थे उसमें मैंने दो को सही किया था कि मतलब एक्टिविटी करा के डिसकसन कराना बस डिसकसन वाला नहीं था ठीक है तो मतलब आपने बस NCRT का ही वो जो मैंने सब्सक्राइब हुआ hack ऋसके बाद आपकी बाद करतेै आपकी लेंगविज्य की तो आपने sang cu Coke Dal pequeman किया हुआ इकफिए जाता है और दूसरा आपका जाती यह पैड़ागोई-पैड़-टीओ तू मैंने विडियो ही देख आपका ठीक है तो सर में प्रोब्लम क्या हुआ इस बार के मैथ के कोसन काफी लेंदी आ गए थे मैथ के हाँ बड़े बड़े और प्रैक्टिस मैंने बिल्कुल की नहीं थी क्योंकि मेरे पास उतना टाइम नहीं था कि मैं कॉपी पेल ले करके प्रैक्टिस करूं तो पहले सबसे पहले मैंन तो जो स्टुडेंट ऐसे कि वह धाई गंटा पर सकते घर में निकाल सकते तो वह जाने के पहले दो-तीन बार प्रैक्टिस जरूर करें मैं नहीं कर पाई थी जिसका मुझे थोड़ा असर लगा क्योंकि धाई गंटे कभी कंटिन्यू घर में बैठ कर मैंने पढ़ाई नही तो थोड़ा कमजोर था इसके लिए और इसकी तो बहुत फराटेदार है हां सर पढ़ाया तो मैं नहीं है लेकिन उसका एलेडी स्ट्रॉंग है ना अभी चोड़ता रहा है तो मैंडम का जो बैक्गराउंड ता उस सुरू से गाउं से था तो इस वज़े से इनकी इंग्ल तो इसमां आपकी वह दिक्कत आपको देखनें को नहीं मिली नहीं सर वह तो मुझे लगता है आपके दो तीन वीडियो भी कोई देख ले तो अराम से कर लेगा उसके बाद किया थोड़ासा प्रेसर हो गया क्योंकि जब वह आता है ना कि बाद में हम लोगों को दिया गया यह बात तो में चीज है और यह प्रेक्टि जो आपको करने है ना यह आपको एक्जाम से पहले करने है ठीक है और जो हाउस वाइप नहीं है तो वह अराम से कर सकते हैं ठीक है और आपने कोचिंग की भी बात बताई कि अभी आप कुछ बच्चों को मतलब जूम से और मेरी भी आट दस फ्रेंड और भी है फिर और भी मेरे बढ़ते गए तो मैंने कहा कि नहीं कुछ जादा मेहनत करने की जोरुत नहीं है और मेरे बच्चे भी है तो मैं पढ़ारे मैंने आपका वह दे दिया कि इससे पढ़ लो यूट्यूब से तो उन लोगों ने सबने भाट इनकों देखते हैं तो मुझे डाउट हो जाता है अलवा जाता है एक गढ़ाइं को मैं आप ने करूब तो मैं कि लिए तो outgoing करणाम दोग तो आपके वीडियो पर मैं क्लियर कर देती हूं पर उन्हों को पता भी नहीं था कि मतलब पैसे दस हजार भागलपूर में तो कोचिंग के लिए तो इधार उदर टीचर से पढ़के यह करके तो जो हमारा पुराना धर्रा चला आ रहा है कि नौट्स लिखवादो याद करने के लिए इसमें तो इंट्रेस्ट आता नहीं और वीडियो में सबसे अची बात किया कि इंट्रेस्ट आ जाता है जब सर पढ़ यह चीज अची है वीडियो में कहा सकते कि सीट का एक्जाम को आपका बार बार मैं इसको जादा। लग बोल रही है कि मुझे अपलाइन में समझ में आरा था लेकिन फिर बी कुछ doubts हो चाते वह आप clear कर दिया करें वैसे sir मुझे नहीं doubts होते थे यहzone cent है ध्रेंट्स आपको देखें इसने का भी तरीका होता है बाएवेश चाफ है जो दूर होने के वज़े से नहीं आपा रहे तो कोशीज रहती है वो आप आए और आएंगे तो और इंटर्वी लिए जाएंगे और जितने भी बच्चे आएंगे ना उनके मुझसे एक ही बात सुनने को मिलेगी कि सर ना तो हमने कोई बुक ली ना हमने कोई कोचिंग ली बुक के लिए कभी-कभी कोई NCRD बुक आपको कह देगा बस आपको यही सुनने को मिलेगा कि इतने कम टाइप मीं हमने यह स्कॉर कर दिया वह पड़ दिया यही बात आपको सुनने को मिलेगी जी Oak तूमें. अच्छे तरीके से करिए ज्यादा कोई बड़ा एक्जान नहीं है ज्यादा टेंशन मत लीजिए आप लोगों का भी एक्जाम अच्छे नंबर से पास होगा तैंक्यू मैं आप चैनल पर आए और आगे जो आपके एक्जाम है उसके लिए बेस्ट प्लक आपके एक्जाम वह मैं और बोलना चाहती है जो मुझे सर से आज मिलकर फिल हुआ है कि सर इतने अच्छे तीचर तो है यूट्यूब पर देखने के बाद तो इतने लोगों को फायदा हुआ है लेकिन सच में मिलने से सामने से यह बहुत ही अच्छे इंसान है इतने डाउन टूर्थ मैंने कर दो इंक